जहां निर्दोस सनी बलय जातक को आत्म चिंतक ब्रह्मनिष्ट ज्यानी बनाता है वहीं दोस यूक्त एक दूसरे को काटती हुई रेखा बाले सनी बलय जातक को दुर्भागी एबम दुरघटना परदान करती है नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आईए आज बात करेंगे हम सनी बलय की बिशे में सरपर्थम फॉर्मेशन बनता कहां है कैसे बनता यह कुछ इस प्रकार से रिंग नूमा बनता है जिसके करण इसे मुद्रिका भी कहते हैं सनी मुद्रिका सनी पे बने तो सनी मुद्रिका रभी पे बने रभी मुद्रिका गुरू पे बने तो गुरू मुद्रिका इनकी चर्चा हम बाद में करेंगे आज यह मध्यमा के नीचे सनी छेतर पर इस प्रकार से घेरते हुए से बन बनना यह सनी मुद्रिका कालाती है अगर यह निर्दोस हो असपष्ट हो और गहरी हो और गरहों की यूति आपकी सनिगरा गुरु गुरा अगर अच्छे स्थिति में हो तो ऐसे जातक के जो सुवपरिनाम प्राप्त होते हैं आत्मचिंतक अच्छे जातक आत्मचिंतक चिंतन करने वाले ब्रहमनिश्ट लोगों को भर्मचारी भी बनाता है बैरागी भी उत्पन करता है गिर्यस्त जीवन के लिए अच्छा नहीं माना जाता है चाहे इसका फॉर्मेशन सुद्ध हो या असुद्ध हो या फिर तूटा हुआ नहीं होता है यह तो हो गए जब सुप परिनाम देंगे जब यह इसके जो निगेटिव परिनाम है वीक परिनाम असुप परिनाम इसके देखें और अस्थिर प्रकृति किसी भी कारे में मन नहीं लगेगा कारी करेंगे बदल देंगे पुना कारी करेंगे बदल देंगे दुरभाग ये मतलब संगर्स बहुत होगा सफलता बहुत कम मिलेगी ऐसे जातक और सफल बहुत हो जाते हैं विभा इसे जातक नहीं करेंगे बैराग उत्पन होगा एकांतबासी सबसे अलग रहेंगे समाज से अलग रहेंगे इनको अकेले में रहना अलग से रहना पसंद होगा साथ मैं ऐसे जातक संतान दो पनहीन भी बनाता है ति ये कुछ असुप परवह भाव हो अब बात करें कि इसमें एगर फौर्मेशन के अनुषार कुछ इसके परिनाम बदलते हैं अगर ये इस प्रकार से फौर्म हो ये बीच में इस प्रकार से टूटा हुआ हो ये दिक लिए यहां असुब परभाव कम हो जाते हैं ये इस बात को ध्यान में रखे तूटा फुटा सा रूक रूक के बढ़ना कुछ इस प्रकार से बढ़ना इस प्रकार से बढ़ना ये जो है इसके असुब परभाव इसके जो है असुब फल में कमी आ जाती है साथ में अगर टूटा टूटा सा हो साथ में सुक्र पर अगर नचछतर का चिन हो तो ऐसे जातक का बैरागी बरमचरी बैरागी इनका खत्म हो जाता है इन पर बाधाउत पन करती है साथ में अगर ये हमारी मस्तिक्स रेखा इस परकार से ढलमा और चंदर में हो तो ऐसे जातक अत्यधिक कलपना सील भी बन जाते हैं ये सोचते बहुत हैं मगर कार ये कुछ नहीं करते ये कारी पे फोकस नहीं कर पाते अस्थिर नहीं हो पाते चंद चलता इनके अंदर बढ़ जाती है अगर ये चंदर में मस्तिक्स रेखा इनकी साथ में चली आबे चंद चलता बढ़ जाएगी और अस्थिरता बढ़ जाएगी ये एक असुब लक्षन हो जाता है भाग रेखा हतेली में होगा असपस्थ हो तो इसके परवाव कम होंगे असपस्थ और सुद्ध हो लेकिन भाग रेखा अगर असपस्थ सुद्ध नहीं है मालय जी ये लहरदार है इस प偌कार से या फिर भाग रेखा है बीच में तूटी होई है ये देखिए तूटी हुई है इस प्रकार से अगर भागे रेखा अच्छे स्थिती में नहीं हो तो कारी में और स्थिरता ये जो भी कारी करेंगे जहां भी कारी करेंगे इनको बिल्कुल और स्थिरता रहेगी कारी ये समय समय पर बदलते रहेगे जिनके कारण इनको सफलता मिलने में संसे रहेगी सफलता कम मिलेगी जीमन में संघर्स बहुत होगा और सफलता बहुत कम मिलेगी एक दूसरे को काटती हुई अगर इस प्रकार से बने एक रेखा इस प्रकार से काट दे इसा इसा सनी बले बनना बिल्कुल अच्छा नहीं माना जाता है ये दुरुभागी को उत्पन करता है दुरगटना को उत्पन करता है सनी मुद्रिका हतेली में जितनी खंडित अवस्था में होगी तूटी तूटी अवस्था में होगी इसके दुस्परभाव बुरे परभाव उतने ही कम हो जाएंगे ऐसे तो हतेली में सनी मुद्रिका ना हो तो ही अच्छा और सुब माना जाता है अगर हो तो यो बिल्कुल टूटा टूटा सो हो खंडित रेखा वाला हो तो इसके दुस परभाव कम हो जाते है साथ में गरों की अनिस्थिति अगर परवतों की इस्थिति ये अच्छी अवस्था में है ये अच्छे अवस्था में है भाग रेखा अच्छे अवस्था में है तो भी इसके परभाव कम हो जाते हैं लेकिन अनिस्थितिया अगर अच्छे अवस्था में नहीं है तो इसके दूस प्रभाव बढ़ जाते हैं आज के अंगे